फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए wifistudy channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एग्जाम वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Hello friends, welcome to WiFistudy, changing the way of learning presents daily the Hindu vocabulary powered by Vocab24 app. So friends, कुछ ही घंटों के अंदर आपका सपना पूरा होने वाला है क्योंकि आप सबको मिलने वाली है vocab24 prime membership. सुबह अभी 11 बजे ये लॉन्च होने वाली है, इसीलिए यहाँ पे देखिए कई सारे आपके पास में इंपॉर्टेंट प्राइम फीचर्स है जो कि प्राइम मेंबर को मिलने वाले हैं। यहाँ पे सभी वीडियोस को आप ऑफलाइन सेव करके बाद में कभी भी देख सकते हैं और बहुत सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो कि आपकी इंग्लिश को बहुत इंप्रूव कर देंगे। और एक न्यूज़पेपर की कॉस्ट से भी कम में आपको ईयरली मेंबरशिप यहाँ पे प्रोवाइड हो रही है और जो अर्ली 50,000 है उन्हीं को ये ऑफर मिलेगा, इसीलिए इसको लेना ना भूलें। और फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करिए ताकि मैं आपको नोटिफिकेशन भिजवाता रहूँ अच्छे वीडियोज़ का। तो देखिए, आज का अपना जो पहला वर्ड है वो है मेडले। मेडले क्या है? एक नाउन है जिसका मतलब है वेरिएंट मिक्सचर ऑफ पीपल और थिंग। तो किसी भी चीज़ का मिक्सचर जो होता है, मिश्रण जिसको अपन हिंदी में कहते हैं, उसको अपन मेडले कहते हैं। सिनोनिम क्या होंगे? असॉर्टमेंट, मिशलेनी, मिक्सचर, मिलांज, ब्लेंड या फिर कलेक्शन। और एंटोनिम्स क्या है? सिंगुलैरिटी। और एग्जाम्पल क्या हुआ? In an exhibition generally a medley of art is displayed on the gallery walls. यानी कि एग्जीबिशन के अंदर कई सारे मिश्रण तरीके की आर्ट डिस्प्ले करी जाती है गैलरी वॉल्स के ऊपर। ओरिजिन कहाँ से? ओल्ड फ्रेंच वर्ड से है। ट्रिक देखिए बहुत ही आसान है। मेडले सॉन्ग्स में कई सॉन्ग्स का मेडले होता है। तो देखिए मेडले सॉन्ग्स आपने सुने होंगे कई बार, मेडले सॉन्ग्स चलते हैं। तो उसका मतलब क्या होता है कि मेडले सॉन्ग्स वो सॉन्ग्स होते हैं जिसके अंदर दो गाने या दो से ज़्यादा गाने, ठीक है, एक साथ एक बैक टू बैक चलते रहते हैं। और कई सारे गानों में क्या होता है, ओवरलैपिंग भी होती है, ठीक है। तो मेडले सॉन्ग्स में कई सारे सॉन्ग्स का क्या होता है, मेडले होता है, यानी कि उसमें मिश्रण होता है, कई सारे सॉन्ग्स उसके अंदर डाले जाते हैं। तो इस तरीके से इस मेडले सॉन्ग से आप मेडले को रिलेट करके इसे हमेशा के लिए याद कर सकते हैं। आपने मेडले सॉन्ग्स कई बार सुना होगा ये वर्ड, लेकिन कभी इसका मतलब समझने की कोशिश नहीं करी होगी। आज समझ लीजिए, इस तरीके से आप इसको कभी नहीं भूल पाएंगे कि मेडले सॉन्ग्स में कई सॉन्ग्स का मेडले होता है, यानी कि मिश्रण होता है, ठीक है। और आज का अपना सेकंड वर्ड है Suffuse. Suffuse क्या वर्ब है जिसका मतलब है ग्रेजुअली स्प्रेड थ्रू और ओवर, फैलाना। तो कोई भी चीज़ जो कि किसी जगह पे फैल जाती है, ओके, स्प्रेड हो जाती है, उसको अपन क्या कहते हैं? Suffuse कहते हैं। सिनोनिम क्या होंगे? Permeate, spread over, spread throughout या फिर परवेड। और एंटोनिम्स क्या है? सप्रेस या फिर decrease. Now let's see the example. Helen knew her outdoor plans were ruined when she saw dark cloud suffuse the sky. यानी जो हेलेन है उसको अपने आउटडोर प्लान्स खराब हो गए जब उसने देखा कि बाहर पूरी तरीके से क्लाउड आकाश में फैले हुए हैं। वह फॉर्म्स क्या है? Suffuse, suffused and suffused. और रिलेटेड वर्ड क्या है? सफ्यूजन यानी कि फैलाव। और ओरिजिन कहाँ से? लैटिन वर्ड से है। ट्रिक देखिए इसके बहुत ही आसान है। सब जगह ये वायरस सफ्यूज हो गया है, तो सब जगह ये वायरस सफ्यूज हो गया था।
यानी कि कौन सी वायरस की बात कर रहे हैं? जीका वायरस की। ये आपने सुना होगा काफ़ी, इसको ये एक वायरस है जो कि फैल गया था, तो सब जगह क्या हो गया था, वायरस Suffuse हो गया था। तो सबको अपन Suffuse से रिलेट करके इसे याद कर सकते हैं। देखिए सब और Suffuse दोनों एक जैसे वर्ड है। ओके, तो Suffuse का मतलब क्या हो गया? कोई भी चीज़ का फैलना। तो इस तरीके से आप इस वर्ड को अपने जनरली टर्म्स में भी यूज़ कर सकते हैं। कोई भी चीज़ जब आप बोलते हैं कि कोई चीज़ फैल रही है तो वहाँ पे आप इस वर्ड को यूज़ कर सकते हैं कि सब जगह आजकल ये चीज़ Suffuse हो रही है, यानी कि फैल रही है। नेक्स्ट है Spectre. Spectre क्या नाउन है जिसका मतलब है something widely feared as a possible unpleasant और डेंजरस अकरेंस, आशंका या फिर खतरा। तो किसी भी चीज़ से जब किसी को डर होता है, आशंका होती है, खतरा होता है, डेंजर होता है, तो फेयर होता है, तब उसको Spectre कहते हैं। थ्रेट, मिनेंस, डेंजर, पैरल या फिर फियर, ये इसके सिनोनिम्स हैं, जिसके अंदर इंपॉर्टेंट देखिए ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। एंटोनिम्स क्या होंगे? सेफ्टी या फिर श्योरिटी। अब देखते हैं इसका example. The spectre of deflation is evident from the fact of low demand, यानी जो खतरा है डिफ्लेशन की वजह से वो एविडेंस उसके मिल रहे हैं लो डिमांड की तौर पे। ओरिजिन देखिए इसका फ्रेंच वर्ड्स है। ट्रिक देखिए, सीरिया में तो अब स्पेक्टेटर से भी Spectre लगता है। तो देखिए स्पेक्टेटर तो आपको पता ही है, ये वर्ड बहुत ही कॉमन सा है। स्पेक्टेटर कौन होते हैं? जो कि आपका मैच देखते हैं, कोई भी चीज़ को देखने वाले लोग हैं, कोई भी टूर्नामेंट चल रहा है। तो सीरिया में ऐसे हालात हो गए हैं जो स्पेक्टेटर है वो वहाँ से भी, उनसे भी आजकल डर लगता है क्योंकि पता नहीं कौन ISIS का मेंबर निकले। ठीक है, तो स्पेक्टेटर से को अपन रिलेट कर रहे हैं Spectre से, तो स्पेक्टेटर से भी Spectre लगता है, यानी कि डर लगता है, खतरा होता है। इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है Quixotic. Quixotic एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब है extremely idealistic, unrealistic and impractical, अवास्तविक या फिर अव्यवहारिक। तो कोई भी चीज़ जो कि सुनने में बहुत अच्छी लगती हो, ठीक है, देखने में बहुत आइडल हो और लेकिन अनरियलिस्टिक हो, उसको अपन क्या कहते हैं? Quixotic कहते हैं। सिनोनिम क्या होते हैं? यूटोपियन, इम्प्रैक्टिकल, अनरियलिस्टिक या फिर अनवर्डली। और एंटोनिम्स क्या है? प्रैक्टिकल, प्रैग्मेटिक या फिर रियलिस्टिक। अब यहाँ पे दो वर्ड यानी कि यूटोपियन और प्रैग्मेटिक दोनों आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है। Okay, example, the idea of an obese person participating in an triathlon is an quixotic notion, यानी कि जो आइडिया है एक मोटे पर्सन का ट्रायथलॉन में पार्टिसिपेट करने का, ये बहुत ही अवास्तविक है। रिलेटेड वर्ड देखिए क्विजोटिकली यानी कि कल्पनाशीलता पूर्वक। और ओरिजिन कहाँ से है? ये जो वर्ड है ये कैरेक्टर, ये from Don Quixote and novel character who loses his wits from reading too many romances and came to believe that it is a knight designed to revive the golden age of chivalry. Okay, तो एक ये नोवेल है, वहाँ से ये वर्ड निकाला गया है कुल मिला के। ट्रिक देखिए बहुत ही आसान है, बिन जाने क्यों शादी करने का आइडिया Quixotic है। तो देखिए अगर आप किसी को जानते नहीं हो तो पहले के टाइम पे ऐसा होता था और चलता था, लेकिन अब किसी ऐसा जानना बहुत मुश्किल है कि एक क्यों किसी को अगर शादी करनी है तो बिन जाने किससे शादी कर ले। तो ये आइडिया जो है ये बहुत ही अवास्तविक है। ठीक है, बोलने में लग सकता है कि बहुत कितना सिंपल है, लेकिन वो वैसे बहुत ही इम्प्रैक्टिकल है कि क्विक शादी करने का बिन जाने क्विक शादी करने का आइडिया Quixotic है। Quixotic है यानी कि बहुत ही इम्प्रैक्टिकल है। नेक्स्ट है Feat. ये नाउन है जिसका मतलब है achievement that requires great courage, skill और स्ट्रेंथ। तो कोई ऐसी चीज़ जो कि बहुत ही साहसिक कार्य हो, उपलब्धि हो, अचीवमेंट हो, ठीक है, उसको अपन कहते हैं Feat.
और इसके एंटोनिम्स देखिए, डिफीट, फेलियर, इनएक्शन या फिर लॉस। और सिनोनिम तो बहुत आसान से ही है। Example, if you write a 40 page essay in one night you will accomplish a huge feat. यानी कि अगर आपने 40 पेज के एसे को एक नाइट में लिख दिया है तो ये आपकी बहुत बड़ी उपलब्धि है। ठीक, देखिए इस कंपटीशन में ज़्यादा ईट करना फीट माना जाता है। तो देखिए ये कंपटीशन है जो कि चाइना जापान में होता है, तो यहाँ पे जो ज़्यादा ईट करता है ना, ठीक है, वो उस सभी के लिए क्या होता है, एक फीट होता है। यानी कि क्या होता है, सभी के लिए उपलब्धि होती है, ठीक है, बहुत बड़ी। तो ईट को अपन फीट से रिलेट करके से याद कर सकते हैं कि इस कंपटीशन में ज़्यादा ईट करना क्या है, फीट है। फीट है यानी कि एक उपलब्धि है, एक साहसिक कार्य है। नेक्स्ट क्या है, Kosher एडजेक्टिव है जिसका मतलब है जेन्युइन एंड लेजिटिमेट। कोई भी चीज़ जो कि बहुत ही जायज़ हो, वैलिड हो, साउंड हो, सेंसिबल हो, उसको अपन क्या कहेंगे, Kosher. ठीक है, टेनेबल, एक्सेप्टेबल या फिर अप्रोप्रिएट। ये इसके सिनोनिम और एंटोनिम्स क्या है, अनजस्टिफिएबल या फिर इलिजिटिमेट। और example, according to the handbook it isn't kosher for the boss to fraternise with the employees. यानी कि अकॉर्डिंग टू the handbook के अकॉर्डिंगली ये बिल्कुल भी जायज़ नहीं है कि बॉस क्या हो जाए, बहुत ही भाईचारा बढ़ा ले एम्प्लॉयज़ के साथ में। और इसका ओरिजिन कहाँ से है, हिब्रू वर्सेस का ओरिजिन है। हिब्रू कहाँ चलती है, इसराइल की लैंग्वेज है। ठीक, देखिए कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, ये बात Kosher है। तो कितनी सिंपल सा एक हिंदी का स्टेटमेंट है, उससे आप कितना अच्छा एक वोकैब याद कर सकते हैं कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, ये बात कैसी है, Kosher है, यानी कि बिल्कुल सेंसिबल बात है, वैलिड बात है। ठीक है, ऐसा होता है कि अगर कोई गिर रहा है, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर कोई माउंटेनिंग ट्राई कर रहा है तो हो सकता है एक बार वो गिर जाए, दो बार गिर जाए, तीन बार गिर जाए। अगर वो कोशिश करता रहेगा तो उसकी हार नहीं होगी और वो माउंटेन क्लाइंबिंग करना सीख लेगा। तो इसको बोलते हैं अपन Kosher, कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, ये बात Kosher है, यानी कि जायज़ है। ओके, नेक्स्ट क्या है, Evangelist. ये नाउन है जिसका मतलब क्या है, zealous advocate of a particular cause, कट्टर। तो जो बहुत ही कट्टर लोग होते हैं, किसी भी एक सिद्धांत को मान के बैठ जाते हैं, ओके, जिसको अपन रेडिकल बोलते हैं, अल्ट्रुइस्ट, जीलियट, फेनाटिक, ठीक है, ये सारे जो वोकैब यहाँ पे सिनोनिम दे रखे हैं, ये आपके पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको अपन ऐसे लोग को बोलते हैं कट्टरपंथी, कट्टर, कंजर्वेटिव या मॉडरेट, ये इसके एंटोनिम्स हैं। Example, because my father is a football evangelist, he hasn't missed any of his team home's game in 10 years. यानी कि जो मेरे फादर है वो फुटबॉल के बहुत ही कट्टर हैं, मेरी कट्टर हैं, इसलिए उसने पिछले 10 साल से होम टीम के एक भी गेम नहीं छोड़ा। ओरिजिन कहाँ से है, फ्रेंच वर्ड से है। ट्रिक क्या होगी देखिए, रिवेंज लेने वालों की लोग पुलिस की लिस्ट में एवेंजलिस्ट होते हैं। तो जो रिवेंज लेते हैं ना, जो कि देखिए किसी के साथ बुरा हुआ है और वो चाहते हैं कि मैं भी किसी के साथ बुरा करूँ, तो ऐसे जो रिवेंज लेने वाले जो लोग हैं ना, वो पुलिस की लिस्ट में क्या होते हैं, Evangelist होते हैं, यानी कि कट्टरपंथी उन्हें पुलिस कहती है। ओके, वो हमेशा किसी पर्टिकुलर कॉज को ही हिट करते हैं। तो Evangelist यानी कि कोई ऐसी चीज़ जो कि पर्टिकुलरली एक कॉज के लिए हो। रिवेंज लेने वाले लोग पुलिस की लिस्ट में Evangelist होते हैं, यानी कि बिल्कुल कट्टरपंथी वाली लिस्ट में उनका नाम होता है।
नेक्स्ट है Umbrage. Umbrage एक नाउन है जिसका मतलब है ऑफेंस और अनोयंस, अपमान करना किसी का, रिसेंटमेंट, एक्सेप्टेशन या फिर इंडिग्नेशन, ऑफेंस या फिर डिसऑनर। और एंटोनिम्स का चीयर, डिलाइट, ग्ली या फिर प्लेजर। अब यहाँ पे this word is important. और example, a teacher should help students rather than giving them umbrage for not knowing the answer. एक टीचर को क्या करना चाहिए, हेल्प करना चाहिए स्टूडेंट का, ठीक है, और अपमान नहीं करना चाहिए कि उसको आंसर नहीं आता। रिलेटेड वर्ड क्या है, एम्ब्रेशियस, यानी कि incline to take offence easily, ठीक है, एम्ब्रेजियस। और ओरिजिन कहाँ से, लैटिन वर्ड से है। ठीक, देखिए एक लड़का है, उसने एक बहुत ही अच्छा सीन क्रिएट किया, ब्रिज के ऊपर एक लड़की को प्रपोज किया, लेकिन फिर भी उस लड़की ने क्या किया, Umbrage किया, ठीक है। ब्रिज के ऊपर प्रपोज करने के बाद में भी क्या कर दिया, Umbrage कर दिया, यानी कि उसका अपमान कर दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं इसे कि ब्रिज पे अच्छे से प्रपोज किया फिर भी Umbrage कर दिया, यानी कि फिर भी उसका अपमान कर दिया। तो ब्रिज को अपन Umbrage से रिलेट करके इसे याद कर सकते हैं। तो Umbrage का मतलब अपमान करना। नेक्स्ट है Shudder, जिसका मतलब है tremble convulsively typically as result of fear और रिवल्जन। कांपना, रोंगटे खड़े कर देना, कोई ऐसा काम जिससे सभी हिल जाएं, ठीक है, उसको अपन कहते हैं Shudder. और शेक, शिवर, ट्रिम्बल, क्यूअर या फिर क्वेवर। और एंटोनिम्स का स्टैंडी या फिर स्टेबलाइज। और एग्जाम्पल है jolt of lightning cause the mere body to shudder, यानी जब एक लाइटनिंग की एक बहुत जोर से बोलती है तो वो रोंगटे खड़े कर देती है मेयर की बॉडी को। और वर्ब फॉर्म्स क्या है, Shudder, शडर्ड एंड शडर्ड। अब देखिए ट्रिक कितनी आसान है। शूट आउट एट लोखंडवाला के टाइम पर सब Shudder हो गए थे। तब जब शूट आउट हुआ था लोखंडवाला में, तो अगर आपने मूवी देखी होगी आप समझ गए होंगे कि आसपास कैसा टेरर का माहौल बॉम्बे में हो गया था उस टाइम पे, ठीक है। तो शूट आउट एट लोखंडवाला के टाइम पे सब Shudder हो गया था, यानी कि सबके रोंगटे खड़े हो गए थे कि माया और उनकी गैंग को इस तरीके से पुलिस ने एनकाउंटर किया है। ओके, तो शूट आउट एट लोखंडवाला के टाइम पे सब Shudder हो गया था। तो शूट आउट और Shudder इन दोनों को आप लेट करके इसे याद कर सकते हैं। और आज का जो लास्ट वर्ड है वह है Onerous. Onerous ये एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब है ऑफ ए टास्क और responsibility involving great deal of effort, trouble या फिर डिफिकल्टी। तो कोई भी काम जो कि बहुत ही भारी होता है, मुश्किल होता है, उसको अपन कहते हैं Onerous. जैसे बर्डनसम, हैवी, कैम्बरसम, लेबोरियस या फिर स्ट्रेन्यूअस। यहाँ पे लेबोरियस इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये दोनों वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। एंटोनिम्स क्या होंगे, ईजी, लाइट, सॉफ्ट या फिर एफर्टलेस। और example, when Jack agreed to help his father cut the grass, he did not realise the chore would be so onerous. यानी कि जब जैक ने एग्री कर लिया उसके फादर के साथ में ग्रास काटने को लेके, तब उसको समझ नहीं आया, उसको पता नहीं था कि ये इतना मुश्किल भरा होगा। और इसका ओरिजिन कहाँ से है, लैटिन वर्ड से है, Onerous से, जिसका मतलब है बर्डन। ओनस का मतलब बर्डन होता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ट्रिक देखिए, वन लॉ बनाना Onerous काम है। तो वन लॉ बनाना कैसा काम है, Onerous काम है। यानी कि देखिए अब यूनिफॉर्म सिविल कोड के ऊपर बात चल रही है, तो कितना सरकार के लिए मुश्किल हो रहा है वन लॉ बनाना। तो इस वन को मैं इस वाली स्पेलिंग से रिलेट कर रहा हूँ, ठीक है, कि वन लॉ बनाना Onerous काम है, Onerous यानी कि बहुत ही मुश्किल भरा काम है। ओके, तो इस तरीके से आप 10 वोकैब याद कर सकते हैं। कल मैंने जो आपको क्वेश्चन ऑफ the day दिया था उसमें मैंने आपसे मोस्ट सिमिलर वर्ड पूछा था जहाँ पे ब्रिल का, तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, स्पिन करना। ठीक है, आज का जो आपका जो क्वेश्चन ऑफ the day है वो है हॉबनॉब। इसका आपको क्या बताना है, मोस्ट सिमिलर वर्ड बताना है कमेंट करके। और देखिए मैच the column की बात की जाए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे इन सभी को अपन रिवाइज करेंगे। पहला था Suffuse. ओके, सब जगह Suffuse हो गया है यानी कि स्प्रेड हो गया है। Quixotic, क्यों शादी करने का आइडिया Quixotic है यानी कि बहुत ही इम्प्रैक्टिकल है। Onerous, वन लॉ बनाना Onerous काम है यानी कि बहुत ही मुश्किल भरा। Umbrage, ब्रिज के ऊपर प्रपोज किया फिर भी Umbrage कर दिया यानी कि अपमान कर दिया। यहाँ पे फीट करने का को फीट माना जाता है यानी कि बहुत बड़ा अचीवमेंट माना जाता है। Shudder, कि शूट आउट और वडाला के टाइम पर सब Shudder हो गया यानी कि सब बहुत ज़्यादा सबके रोंगटे खड़े हो गए। Evangelist, Evangelist को कैसे याद किया था कि रिवेंज लेने वाले लोग पुलिस की लिस्ट में कैसे होते हैं, Evangelist होते हैं यानी कि बहुत ही कट्टर होते हैं। नेक्स्ट है Spectre. आजकल सीरिया में स्पेक्टेटर से भी Spectre लगता है यानी कि डर लगता है। ओके, मेडले, मेडले सॉन्ग्स कई तरीके के सॉन्ग्स का मेडले है यानी कि मिश्रण है। और Kosher, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, ये बात Kosher है यानी कि बिल्कुल ही प्रैक्टिकल साउंड और सही है। और फ्रेंड्स यहाँ पे ट्रिक बनाओ जानवर के अंदर फ्रेंड्स आज की जो आपको ट्रिक बनानी वो है मिंसिंग। इस वर्ड की आपको ट्रिक बनानी है और मुझे कमेंट करके बताना है ताकि सभी को इससे बहुत बेनिफिट हो। सो फ्रेंड्स ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करते हैं कि अभी 11 बजे आप vocab24 के अंदर पार्टिसिपेट जरूर करेंगे, उसके प्राइम मेंबर जरूर बनेंगे और उसके बाद में आपकी इंप्रूव करने के लिए इंग्लिश सब कुछ वो आपको दिया जाएगा जो कि आपको मिलना चाहिए। कहीं भी किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी जब आप प्राइम मेंबर बन जाएंगे। काफ़ी कुछ ऐसे नए फीचर्स हैं, नई चीज़ें हैं जो कि आपको उसमें मिलती रहेगी, तो उसको बाद में रिग्रेट नहीं करिए। 50,000 के अंदर अपना नाम रजिस्टर कराइए और इस ऑफर का फ़ायदा उठाइए। So friends thank you and all the best.